दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके मोबाइल में भी headphone Mode या फिर Earphone Mode की कुछ इस तरीके से प्रॉब्लम शो करिए, ऊपर की ओर आप देख सकते हो इस तरीके से जो है headphone Mode या फिर Earphone Mode करके यहाँ पर ऊपर की ओर आइकन शो कर रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व करेंगे और इस प्रॉब्लम की वजह से आपके मोबाइल में आवाज़ भी नहीं आती है, तो इस प्रॉब्लम को, इस दिक्कत को कैसे सॉल्व करेंगे, आज के इस वीडियो को आप पूरा देखना। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे पहले तो मैं आपको बता लूँ कि ये प्रॉब्लम आती कैसे। अगर आपका मोबाइल पानी में गिर गया है या फिर आपके मोबाइल के हेडफोन जैक में जो कोई कचरा घुस गया तो ऐसे में ये जो है प्रॉब्लम शो करती है। तो अब आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है सेटिंग्स में यहाँ पर नीचे की ओर स्क्रॉल डाउन करेंगे और यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन शो करेगा। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे की ओर यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो है इरेज ऑल डेटा वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिससे कि दोस्तों आपके मोबाइल का सारा डेटा जो है डिलीट नहीं होगा, सिर्फ आपके मोबाइल में जितनी भी सिस्टम सेटिंग होती है वही रीसेट होगी। आपके मोबाइल में फोटोज़ वीडियोज़ कोई भी यहाँ पर इरेज नहीं होगा, तो आपको जो है टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर system reset system settings only इस वाले ऑप्शन को आपको क्लिक कर देना और जिससे कि दोस्तों आपकी सिस्टम सेटिंग है वो रीसेट हो जाएगी। अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो दोस्तों गाइस सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पर इस ऑप्शन को आप सर्च भी कर सकते हो। सेटिंग्स में आने के बाद आपको जो है सिस्टम सेटिंग्स यहाँ पर सिस्टम ऑल सेटिंग करके यहाँ पर सर्च करोगे तो आपको जो ये ऑप्शन मिल जाएगा। रीसेट सिस्टम सेटिंग में यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देखते हो रीसेट सिस्टम सर्च करते यहाँ पर रीसेट सिस्टम सेटिंग्स आ चुका है। इस पर क्लिक करके दोस्तों आप अपने मोबाइल की सेटिंग्स की जो है सिस्टम सेटिंग को आपको रीसेट करना है। इसके बाद दोस्तों आपको करना क्या, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है फिक्स हो जाए। लेकिन फिर भी अगर आपकी प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो गाइस मैं आपको दूसरा तरीका भी बता लेता हूँ, जिससे कि दोस्तों आपको करना क्या, माचिस की तिली को लेकर के उस पर आपको कॉटन के कपड़े को थोड़ा लपेट करके आपको जो है आप जो भी आपका हेडफोन जैक, जिधर भी आपका मोबाइल का हेडफोन जैक रहेगा उसमें गाइस आपको उसे डाल करके अच्छे से घुमाना है, जिससे कि आप उसमें जो भी कचरा रहेगा वो बाहर निकल जाएगा। अगर पानी की कोई बूंद रहेगी तो वो भी यहाँ पर निकल जाएगी। तो इस तरीके से ये जो है करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।
तो गाइस आप देखते हो रीसेट सिस्टम सेटिंग करने से मेरी तो मोबाइल की प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो चुकी है। यहाँ पर जो आइकन शो कर रहा था वो आइकन यहाँ से हट चुका है, तो आपकी भी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो इस तरीके से आप जो अपने मोबाइल के हेडफोन जैक प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा।